बिस्मिल्लाह रोमान रहीम अस्सलाम अलेकम आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन मैकराउनी जिसके लिए हम इंग्रिडिंस ट्राइंगे चिकन, गाजर, हरी प्यास, शिम्ला मिरज और बन गुबी मसालों के लिए हमें चाहिए लस्तनदर कपीस, सोयर सॉस, सिर्का हम यहाँ चिली सॉस नहीं बलके डिपट की बार्बिक्यू सॉस यूज़ कर रहे हैं नमक, चिकन पाउडर, गरम मसाला, चाट मसाला, वाइट पिपर और काली मिर्च पाउडर और हम इसके लिए चाहिए कॉलसन की बेक पॉलर या कॉलसन की कोई सी भी मैकरॉनी जो आपके पास अवेलेबर हो आप वो यूज़ कर सकते हैं अपी हमने तब से पहले चिकन को बॉल करने के लिए रख लिया है हम चिकन को अच्छी देगी से बॉल करेंगे और फिर इसको क्रश कर लेंगे हमने एक पतीले में पानी लेना है पानी हमने जादा लेना है और इसमें नमा कैट कर देना है जरूरत की मताबिक मैं नमक एड़ कर रही हूं इसमें क्योंकि मेरे पास डो पैकेट मैकराउनी है अब हमने इसमें आइल एड़ करना है आइल एड़ करने के विज़ाज यही कि यह मैकराउनी एक दूसरे से चिटकेना हमारे पानी में बॉइल आगे अब हम इसमें मैकराउनी एड़ कर देंगे मैकराउनी डालके अच्छे से चम्मच चलाना है ताकि मैकराउनी दूसरे के साथ चिटकेना अब हम दूसरा पैकेट भी एड़ करने लगें मैकराउनी डालने के बाद आपने इसको चम्मच को से इसको अच्छे से खिलाते रहना है ताकि यह आपस में दूसरे से चिटकेनी और नरम ना हो हमारा चिकन देखें अच्छे से पक रहा है अब मैं इसको इसमें से निकाल के क्रश कर लूँगी एक जगा हमारी मैकराउनी तेयार हो रही है अब हमें पैल लेना है उसमें एड़ करना है और मैंने मैकराउनी निकाल कर और ठंडे पानी में रखती है अब हमें इसमें डालने लगी हूं लसन अद्रक का पेस्ट बहुत ही सिंपल और आसान मैकराउनी है आप इसे घर के मसालों से ही बना सकता है लसन अद्रक का पेस्ट हमने थोड़ा सा ब्राउन कर लीना है हम इसने अद्रक करें गाजर हम गाजर को थोड़ा फ्राय करेंगे मैंने बिल्कुल बारिक गाजर काटी है आप चाहें तो इसको स्लाइस में भी काट सकता है तूंकि में पास आलबो मैकराउनी थी इसलिए मैंने इसको चॉप किया है दाचर प्यान होने के बाद हम इस बैट करेंगे चिकन जो कि मैंने कर ली दी बॉयल करने के बाद अब हम इसमें सारे मसाले अट कर देंगे कोई मसाल ऐसा नहीं करना है जिकि पहले डालना है अब आद में हम तमाम मसाले साथ में ढालके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे यह बहुती सिंपल मैकराउनी है आप इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा और हमारे चैनल को लाइक और सिब्सक्राइब कीजिए अब हम इसमें शिम्ला मिर्चाट कर रहे हैं बंगोबी इसको मिक्स करेंगे अब इसमें मैं हरी प्यास आड़ कर रही हूँ मैं इसमें सिर्का आड़ कर दिया सिर्का आड़ करने के साथ ही हम इसमें सोया सॉस भी आड़ कर देंगे हम इसे सिर्फ दो मिनिट पकाना है अच्छे से मैं इसको मिक्स करूंगी अब हम इसमें मैकराउनी एड़ करेंगे अब देखेंगे मैकराउनी बिल्कुल अलग अलग हुई है बिल्कुल आपस में नहीं चिपकी हुई इसे अच्छे से मिक्स करें अब हम इसमें तो और मैकराउनी एड़ करेंगे अब हम इसमें डालेंगे अपनी बार्वी की स्मोकी सॉस जिसका टीस्ट बहुत ही मजिक होता है प्री टेबल स्पून इसमें यह एड़ करेंगे आप यह मैकराउनी बिल्कुल जरूर आजमें ट्राइ कीजिएगा आप देख सकते हैं कि इतना अच्छा कलर मैकराउनी का है और यह स्मोकी सॉस नलने के बाद इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा टेस्ट यमी होता है अगर आप रुकस इसमोकी सॉस नहीं है तो आप इसमें चिली सॉस भी एड़ कर सकते हैं झाल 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 झाल